सबसे पहले फ्रेंड अब सब्सक्राइब लाइक और सेयर करना ना भूले आज मैं पका आमका कुलफी बनाऊंगी आमको अच्छे से काट दी हूँ अब इसको मिक्सर गराइंडर में पेशने के लिए डाल रहे हूँ थोड़ा चीनी डालेंगी स्वादे नुसर थोड़ा पानी डालेंगी अब इसको मिक्सर गराइंडर में पेश का डे आयम देखिया अच्छे से पीस ली हूँ अब मैं आइस क्रीम मेकर में जमने के लिए डालेंगे थोड़ा थोड़ा केसर में डाल रहे हूं ताके स्वाद अच्छे लेगे अच्छे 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 आच्छे आच्छे बन चुका है, चार या पांच घंटे के बाद मैं फ्रीज से निकाली हूँ, कैसा बनाए कुल फिल, हमें कॉमेंट कीजिएगा, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें झाले तो